प्रूप बागता कि दरो तू और बच्छ दिनों से भगाया तूने अपने पीच आज तू हमारे पैसे दे दे फिर अकेला भागता रहा एक दूंगा रखेंगा पड़ी एक सक आप लोग पूरी जमीन देख रहे हैं पूरी हां देख रहे हैं अब सोचिए के यह हजारों आम के पेड़ों से परीवी हैं आंक बंद कीजिए और सोचिए आंक बंद कर तुम लोग आखे खुली रखो वरना भाइद आगा सर्फ मैं बंद रखूंगा हां बंद रखी बोलो भाई कैसा लग रहा अच्छा लग रहा पेड़ी पेड हैं मैंने भी यही सोचा इसलिए सारी जमीन खरीद ली और हजार आम के पौधे भी खरीद ली सोचा बढ़ते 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 वह लाखों आम पैदा करेंगे जिससे मैं करोणपती बन जाओंगा और आप लोगगा चोटा मोटा सा करजा लोटा दूगा कैसी लगी अच्छा बहुत अच्छा एडिया मुझे भी लगा बहुत अच्छा एडिया लेकिन सरकार को मुझसे भी अच्छा एडिया मेला यहां पर रेलबे ट्राइक बिछाने का और ना ने मेरी जमीन जब्त कर ली अब मेरे पास सिरिफ हजार आम के पौधे बचे जो सड़ रहे हैं मेरे सब रहे हैं वहीतो इतने सालों क righteous Imminary die Menna आब बॉस्वाद और चोड़ना आप लोग़ि की जो मेरे साथ करने वाला हूं कल श्यान पांच बजह आप सब लोगं का पैसा में एक साथ चूकता करने अ पका ओर अगर नहीं किया तो जो मंन में आइ वो कर लेना लेकिन तीक पाँज बजे आगर टाइम से नीया तो मैं वाँ वेटनी करने वाला हूँ बात में मुझे नहीं कह रहे को पैसे नी मिले है ठीक आछे ठीक आछे बोला तो आप लोग थीक पांच बजे आ गया अरे कौन बोलता है यहां के लोग टाइम पर नहीं आते हैं वाजू एक मिनिट बाजू पैसा देना शुरू कर दिया क्या अले सुनिए फिकर मत कीजिए कारेग्रम अभी शुरू हुआ है तो सब लोग आगे भाई हाँ मैं काम करता हूं एक एक करके सब का नाम पढ़ता हूं जिस जिस बाई हाँ ठीक है ठीक है रगुवीर ग्वाला वीस हजार पाचसो अची हाँ घर पे सब कैसे है ठीक है ठीक है चलो अबे ओए पहले मेना पैसा चुपता कर और मुझे रफादा पाकर अरे शर्मा जी सबसे ज़दा पैसे इनी को देने और यही सबसे लेटा रहे अब और घर किर मेरे पैसे निकाल शांती देखिए आपचि ए शर्मा जी के पैसे मिला के कुल 13,90,000 रूपे देने मुझा आपनों की उतने नहीं है इनी पास थोड़े काम है कितने काम है जाद नहीं थोड़े से खर आफिर फिर कितने है सो रुपए कोई बाद हूँ ने, holds know सो रुपए ही है मेरे पास बाकी के 30, 89,09 रुपए कं अ इसी निचाल पैसे का मतई है अरे पैसे निकाल पैसे अरे तू निकाल पैसे इस समय को चूहे मारने का जहर चूहे मारने का जहर? अब वो क्या है, के मैं जानता था आप लोग मुझे दैनि से मरने भी नहीं देंगे लेकिन फिर भी मुझे आप लोगों से कुई शिकायत नहीं कभी न कभी आप सब ने मेरी मदद ही कि मैं भी आप लोगों को दोकानी दूँगा आप सब की पाई-पाई चुका दूगा क्या करोँ फूटा नहीं मतलब पटाखा नहीं फूटा तो कहां से तू आपके पैसे मेरे पिता जी कहते थे बेटा तेरा नाम गिनेस बुक और वर्ल रिकॉर्ड में जरूर आएगा ठीक ही कहते थे इतनी छोटी उमर में इतना बड़ा करजा लेने वाला मेरे सिवा दुनिया में दूसरा कोई नहीं होगा लेकिन मैंने ये सब जान भूज कर नहीं किया हाला थी कुछ ऐसे थे अब मेरे पास दो ही रास्ते याद तो आप लोग मुझे पांच साथ की महलत दे दीजी नहीं तो मुझे समंदर में कूद कर अपनी जान देनी पड़ेगी ये होश्यारी मेरे सामने नहीं चलेगी जोदी तो समंदर में डुपके जान देगा ना कुछ जंग मैंने अपने नाम पर एक बहुत बड़ी इंशोरिंस की पॉलिसी ले रखी है उससे आप सब लोगों का पैसा वापस हो जागी लेकिन उसमें मुझे आप लोगों की थोड़ी सी मदद ची है इंशोरिंस एजिन से कहिएगा कि मेरी मौत एक हाथसा थी खुद कुछ ही नहीं आप लोगों से बात करते करते मेरा पैर फिसल गया और मैं पानी में गिर गया पैसा मिलते ही पिता जी आप सब लोगों की रखम लोटा देंगी यह भाई विकार के बाद छोड़ और पैसे दिन के बारे में कुछ बात कर नहीं तीकडम नहीं तीकडम प्रेजा जीत यह खेल हमारे साथ मत खेल सिर्फ यह यह खेल बचा है मेरे पास ऐसा नहीं है कि मुझे जीने की ख्वाइश नहीं है लेकिन और कोई चाहरा ही नहीं बचा हो जो लोग मुझे पास से जानते हैं वो समझ जाएंगे मेरा फैसला खलत नहीं था हरे अरे अरे शर्ष कुछ जीत अरे अरे उनका हरे अरे उनका हरे जीत जीत कि कि कोई इंफिमेशन आई किया जी नहीं अ टस्ट गाड से कुई इंफॉर्मेशन आई क्या जी नहीं जी नहीं आपने ठीक से ढूड़ा पिता जी आपसे मिलने कोई आया है फर्माईए मास्टर जी हम आपसे नहीं जीतु जीसे मिलने आया है जीतु जीतु जी पिता जी ये लोग कह रहे हैं कि ये तुम से मिलने आये हैं हाँ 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 आपको तो मैं जानता हूँ लेकिन मुझसे क्यों मिलने आये पिता जी मैं जानता हूं कि क्यों आए हैं हां मैं भी जानता हूं मैंने सोचा मुझसे मिलने से पहले एक बार आपको देख लेते क्यों मैं कोई बंदर हूं जो खेल करता रहूं ताकि जो भी आए पहले मुझे देखे अरे पिताजी आप इसको नहीं जानते बबन राओ भाजी वाला याद है आपको जब मैंने लोटरी का बिजनेस चुरू किया था हाँ जो बरबाद हो गया था तो इसी ने मुझे पैंक क कानी देदें सिर्फ एग तारीक देने वो मान जाएगा वहया बराबर को उनको एक तारीक देना और फिर ठीक उसी थारीक वाले दिन गाइब हो जाना तुम्हारी पढ़ा मुझे मैं नहीं है वह तो उसको भी पता जी इसने रही आप बोलें तो ही मानेगा प्लीज मेरी पूरे पैसे चुका रहे हैं यह लो रसी घले में बांदो और लटक जाओ तुम्हारी बड़ी बहन बिन ब्याइग घर में पड़ी हुई है ले देकर घर बचा है जो तुम्हारे कर्जों की वजय से गिर्वी रखना पड़ा और तुम्हें मुझसे और मदद चाहिए क्या कर ताकि हम और तभाई से बच सकें जाओ देखो हम लोगों ने जो फैसला किया था उस फैसले को लेकर तुम मेरी बेटी की जिन्दगी बर्बाद मत करो कैसी बाते कर रहे हैं मैं आज तक अभी आपके रास्ते में आया है आप एक काम की जो आप पूजा के लिएक अच्छ से बस एक ही जीत पराड़ी हुई है साथ ही करेगी तो तुम से आप उसको क्यों कोश्तर है जब से हुश्ता माला है एक ही तो बात सुनते आया है कि मैं उसका हो और वो मेरी मानता हूं हम लोगों की भी यही इच्छा थी लेकिन मुझे नहीं पता था कि तुम बड़े होते होते इतने बड़े निकम्मे बनोगे आप उसके लिए डरका ढूंडिया मैं उसे मना लूंगा उसकी चुदाई का तुक मुझे साहा नहीं जाए लेकिन कम से कम वो शांती से तुझी अरे नहीं मानेगी वो जब तक तुम उसके सामने खंबे की तरह गड़े रहोगे वो कि अब यह मत कहना जाने की पैसे अरे रखो और इसे लॉट ने की बाहने भी वापस नहीं आना वोट फोर राजनीती में लग गये क्या अरे राजनीती नहीं यह तो तर्की भाई लेंदारों से बशने की जब में मोर्चे में शामिलों के निकलता हो ना तो मेरे लेंदार मुझे पकड़नी पाता है सुभा जब में घर से निकला तो मुझे बीजेपी का मोर्चा मिला उनके साथ चलते चलते में पोस्ट आफिस अथ पहुंचा वहां पता चला कि उनको लेफ जाना था और मुझे राइट तो मैं निकल गया इतना इंतजार करने के बाद मुझे कॉंग्रेस का मोर्चा मिला तो विकार की बाते मत करो मैंने कभी तुम्हें शादी की बात को लेकर परिशान किया है क्या जब तक तुम्हारी सारी परिशानिया दूर नहीं हो जाती मैं तुम्हारा इंतजार करने के लिए तयार हूँ कब तक चाहे कितना भी वक्त कुजर चाहे कुछ भी हो जाहे आखिर आप देख दिनन साथ साथ जिहेंगे ना बस मेरे लिए तो उतना ही काफी है ऐसा नहीं हो सकता पूझा मेरे साथ पर उधरी का इतना बोझ है कि मैं एक एक चीटी का वज़न भी नहीं जिल सकता और सच पुछो तो ऐसे हालात में तुम भी मेरे लेक बोझ़ो हीवादा आधा के लिए कभी इस घर के लिए एक हफते का राशन भी लाये हो अब यह बात पता जी मुझसे नहीं कह सकते मां ये लो एक हफते का राशन और उसके साथ पकाने के लिए सबजी बगैर तो मच्छी लाया है क्या मा मैं नहीं जानता कि इस घर में मच्छी नहीं बनती फिर ये मच्छी की बद्बू हाँ वो मैं मच्छी की मार्केट से जा रहा था तो वहां पर वो टोक्रियां लेकर उठाते ना लोग तो तो चार मैंने भी उठा ली ऐसे ही ज़स्ट पर चेंज बेठा तुम ये सब कौन सा ही काम मैं रोज-्रोज करने वाला हूं आप खाना बनाईए मैं फटा फट नहां कर आता हूं मा तुम खाना नहीं खा रही मैं बाद में खाऊंगी ऐसे थोड़ी चलेगा इतनी महनत किया मैंने मेरे हाथ का एक निवाला तो तुमको खाना ही पड़ेगा अरे क्या हूए तुझे बिटा बहुत बड़ा गुल्दस्ता दिया था ना मा मैंने तुझे वादों का बड़ा घर नहीं थाड़ी नौकर जाकर हम सब कुछ तयार है लगता है मैं तुम्हें कुछ भी निदे पाऊंगा मा कभी भी मुझे कुछ नहीं चाहिए लेंदारों से पीछा चुड़ाने के लिए जो तो पागलों की तरह भागता फिरता है ना मुझसे सहा नहीं जाता तू फिकर मत कर मा उसका रास्ता है मेरे पास उसके बाद मेरे पीछे कोई नहीं भागेगा अच्छा ऐसा क्या है जब होगा तो तुम्हें खोदी पता चल जाएगा हो सकता है पहले तुम्हें थोड़ा दुख हूँ लेकिन मुझे कभी गाली आपत तुआ मत देना और पा उसने जो भी कुछ किया जान पुछ कर नहीं किया और आउन से भी जरूर किया ना कि मैं आउन से बात प्यार कर दा रहा हूँ जो लोग बाडी ढूड़ने गए सब वापस आ गए है आज नीचे का पानी बहुत तेज खीच रहा है बाडी मिलने की उमीद कम है आप मास्टर जी को घर ले जाएए जो हो गोज़ान पानी है राजुबार चाहिने गोतिकाड पहले कुंड याने ओई देख मूच चर गुजराती को लेकिन ये नेता जैसे कबड़ा पेंके यहां क्या कर रहा है बाच कर इदने आया होगा इनको तो हिंदी भी आती है अरे तुम लोग इने जांते नहीं किया नहीं यह प्रभाद सिंग चौहान है क्या कर रहे हैं यह वह यहां आप यह नए लोग है अभी आए है इसलिए आपको जानते नहीं है हम लोग गुजरात से हैं तो क्या हुआ, दो पीडी से कलकते में जख नहीं मार रहे हैं, हिंदी क्या, हम बंगाली भी तुम से ज़्यादा अच्छी बोलते हैं, बाबा टेगोर के श्लोक सुने हैं, नहीं हो तो नहीं सुना हमने, लेकिन शाम होते ही हमारे बाबा, बेउडा मैं तो उसे जंदा जला दूँगा, वह यहीं कहीं होना चाहिए, राजुबाव माने यह कौन है? अबे बेवकूफ देखता नहीं है, बला आदमी नमाज पढ़ रहा है, जा तू अपना काम कर यह, वो देखो, अज लिए वो की नव सबसे पहले आ रही है मेरी नव? तो, तो यहाँ तुम हो, मुझे लगा एक भला आदमी बैच के नमाज पढ़ रहा है, चलनुट, राम खोर, दो के बाद मेरी बोट आ रही है, मालू मैं तेरी बोट आ रही है, मेरे पैसे निकाल अरे, देखे, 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 आपको तो पता है न, कि बारिश में जिसकी बोट पहले आती है, उसको निलाभी में डेट लाक रुपया मिलता है, आपको तो पता है, क्या? अरे, तो फिर भी बाकी रहेंगे, आप कमाल करते हैं, जो बोट पहले आई है, वो जाएगी भी पहले, और कल आएगी भी पहले, तो कल शाम को भी डेड लाक मिलेंगे, मिलेंगे न, अब बताईए, कुल मिलाके कितने हुए, डेड और डेड, तीन, मुझे आपको देने कि बराबर, कब दोगे, क्या, पचीस अदर कब दोगे, दे दूगा, अरे, दे दूगा, क्या मतलब कब दोगे, क्या न, दे दूगा, अरे, दे दूगा, क्या होता है, क्या मेरा पैसा पैसा नही है, और मेरी बात ताले के कोशिश मत करना, परसों तक मुझे पचीस अदर मिल पॉन ने दीन पच्छेस और पैसे दिये कहा हूं उतने कि अबर्दार कोई नाव में पैर मत रख रहा है जिसकिसी को भी निला में के लिए बोली लगा निया सब खामने खड़े रहो और यह रोक दानी तो मूह मत खो ला निकल तेरी बीवी क्या मेरी बोट में जो चाणिए लिकल तेरी पर बांडिया कर दो घम आखाए जे एक बी मछले नी एपड़ा क्या बांडिया यह पमांडिया इसका मुखोली दगो सास चली सास आइसे सास चली अब मुछड को क्या बोलूँगा मैं ये सब मुछड को बताने क्या जुरूवत है इसे हॉस्पिटल ले जाने के लिए तो आप अधेले काफी हो मरा बर फसाया है तुन मुझे अब जैसे जाल खेका तो पहले ये फसा तो जिंदा था तो मच्री सोड़ इसको ले आया अच्छा किया बहुत अच्छा किया चुपकर मुझ बन अरे भाव पंद्रा गस्त को आपको राश्पती हाफ चान मिलेगा चान तो चान को में चाटू अरे आहिए बहुत चानद नहीं सोन चान गोल्ड मीडल romance ला एक तो मुझ महीं निवाला ऊपर से सत्रफूर नם भीजा साला चल पैर पगड़ पकड़ ये नहीं लिए लाश्य के पर अगर ये लालश्कल मैंने टाइम पर हौस्पितल नहीं पहुँछा और यहीं पड़े- भिल्भ मुला ? यारे ? कर दुत astron हाई activities अड़ुँँँँँँँँ करें किकर डवे हो फांत । बाघ सिजन का बाचला भी खतम हो रहा ambitious एड़ पूरा बाचला भॉण दांत के किस तरफ दर दे इस तरफ रुकिया में बुलाता हूं और भी खेंट की कह धो जीतना चाहिजन जाओं अधुब के लगवा नियुक का फूंद हुघ है और खुद रो रहा है यहां बैठो है यहां बैठो यहां बैठो नहीं को कि कि अदें पिदए फिर्ट है इस तो फिर्ट के दर एप ज़िए आप कि अब दो मालक है अरे माली कहा थे आप कब से धून रहा हूं आपको क्या हुआ दोक्तर ने बुलाएए मुझे नहीं यह तो खोने के लिए कुछ भी नहीं था यह दात बिचरा टकलिफ नहीं देगा जब दर लिया पता दी क्या का जाएगा यहाँ पर जाएगा नहीं आएगा आएगा तेरी पतलून गारा चलो तो क्यश्य की अभी लेड़ा है न मखर मेराALL है यह यह कौन है स्लिक तेरी जाल में फसा है आपको भरोंशन यह मालूमें है क्या है यह यह कुण यह यह कोई मामूली चिठी नहीं इसमें इसमें लिखा है इस आदमी को किन-किन लोगों से कितने पैसे लेने हैं पूरा हिसा अब लिखा है लाखो में और जो लोग इसका पैसा नहीं दे पाए होंगे उन्हों इसको समंदर फेक दिया देखो इसका फ़बना तो देखो, आपके जहजा है? नहीं ना? किसी अच्छे घराने नहीं लगता? मालिक बहुत आसान है! इसकी जान हमने बचाई, उसका कितना मिल सकता है, कम से कम पांच लाग तो मिलेगा ना? किसे? इसके बाप से. तू जानता है इसके बाप को? वो तो वो तो इसकी मा जानती होगी ना? तुमार को ने इसकी? अरे वो तो इससे पूछ लेंगे. तो ये कौन है? इससे तो वो जानते होगे ना? वो कौन? इसके माबाप? ये कौन है जाने वकर इसके माबाप का पता इदियान। एक आइडिया है मेरे पास। क्या। इसका फोटोखीचकी से दिखा कि इससे पूछ लेते हैं ये कौन है। तब तो बताएगा ना ये कौन है। सबबास। मालेक। आ गया। कौन। होश। इसको होश आ गया देखो आखे खुल खसरा है। हट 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 हट। तुमारा नहीं है। तुजिंदा है। तुझे जिन जिन लोगों से पैसे लेने। सबकी लिस्ट मेरे पास सलामत है। हम साथ में मिलके वसुली करेंगे। मैं तेरे साथ हूँ। बोल बेटे तेरा घर कहा है। कहा है तेरे माबाप कहा रहते हैं। क्या हम लोग जो बोल रहे हैं वो सुन सकते हो। कैसे सुनेगा जरूर। इसके कान पानी भर गया होगा। कान में पानी भरा है, मुमें तो नहीं भरा है। बोल। देख, हम तेरे दुष्मन नहीं है, तेरे दोस्त है, यह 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 ग्लुकोस की बातली की कसम, बहुत खर्चा किया है तेरे पीछे, सही बात है, यह तेरी जान बचाने के बदले में, जो हमको पांच लाख मिलने वाला है उस पेज़ा दो लाख मुझे आपी दे, एडवांस, आई, यह पर से बेहोच हो गया, यह बाबा, यह पूरा भी गया, यह छेका छेका चोरा भी गया, उसका बोल, कि उसका माबाद कि दर है, कौन है, हमारा पाइसा कम देगा, उसका बोला कि नहीं? तो अभी तक आपको यह समझ में नहीं आया, यह पहरा है, यह पहरा है, पुरी वाबा, यह सिर्फ एक ही भाचा समझ सकता है, इशारे की, मालिक मेरी तरफ देखो, देखो, मैं दिखाता हूँ, जबा, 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 मालिक देखो क्या बोला, इसको सुपर्च यह, यह पह तो पैसा है तरे पास, तो और सुप का पैसा के तरे बाप देगा, ऐसा जबा, जबा करता है, दबा, दबा के खाता है, ऐसा बह मत्रब का समझ मत पूच इसको, जबा, खा, खा के सांड जैसा हो गया, बुका पता, एक किदर साया तू, तेरा गर किदर है, अरे इशारे की मालिक, तो तू पूच उसको, पूच उसको की तेरा गर बार का है, पूच, ठीक है, तेरा घर, बार, टेरा घर-बार किदर है? और सूप माग रहा है, सूप नहीं, घर-बार, अब माई इसे पूटता हू, पूच ओ मालिक, तेरा गाव, पानी तेरा गाउ किदर है किदर है तो बताना तेरी जगव कौनसी है यह जबा आ यह जबा यह क्या है । तु नी समझा लातूर लात्मा रहू है अभर भी आपने मुझसे बोला है तो समझ म Micho अब इसगते के मच्चे को किस सम्झए ऊप्र इसको रतना गिरी पूछो रतना गिरी रतेन अ है रत्ना क्या है तेट high यावारा रतना गेड़ी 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 पूटताऊ मैं इसको यहां के बारे में पुटताऊं कलकाता के बारे में कौल काथा यह मालिक समल्क कुछो इससर नहीं तो काठा लेगा मुझे तो क्या करूं क्या करे ? बोरी बंदर बारे पुछो मालिक बोरी बंदर ? बोरी ! समझा ? बोरी अभ बनदर के बारे में थो बता समझा ? बोरी बंदर ? समझा ? यहा गंडिया दो कौन है ? यह इधर इधर आ ? क्या हो? हमको पता चला है आपको दरिया में से बड़ी चीज हात लगी है जो भी मिला है उसको लेकर आपको हमारे साथ पोली सेशन चलना पड़ेगा बंडिया, हमालीक, वह बड़ी चीज ला ये ये वह चीज तो आपको क्या लगा है हमको सोना चंदी मिला है ये कौन है, कहां से आया है, जब तक इसका सही पता नहीं चलता, इसको छोड़ेंगा नहीं हम, ये बड़ी अच्छी बात कही है, ठीक है, लेकिन अभी तक हमारे पास इसके खिलाफ कोई कंप्लेन नहीं होने के कारण, इसको मंदर भी तो नहीं रख सकते हैं, फिलाल इसे मैं तो तुम्हारे पर एक एहसान कर रहा हूँ, ऐसा सुझे, जब, ये भी को जीना है साला, धोबी के कुट्टे से भी बेहा, और उपर से कंदे पर ये बैताल, और दोनों हम टोटली कंगाल, जब है, जब है, साले, मेरा जो ये जबबा था वो दियाना तुझे, अब ये पूरा मैला होके बास मारेगा तभी दूसरा दूँगा, ये मा, ये मा, ये मा नहीं तेरे को में हीडो होंडा तेरा तुझे, अरे, हमारी गड़ी इस सरफ क्यों जा रहे है, बो तो पता नहीं, मालिक लेक रहा हम मगे घशित कु रहे हो, मैं कहा घशित रहा हूँ, अरे, तर अरे मोलेक, जθसा हो छरे तका मार रहा है, ये मा भी खुप लगी होगी, वन्हा उनाज देस लेदर खीचला ये, मालिक, चिपेली नहीं, खीफ्कली नहीं, चिप्च मांग राए है, है छीज्ज्च पली, मालिक, चिइनो मत, छीज्ज्फ, तुछच — ये मालिक, औरे исп गंदी चाई पिलानी पड़ेंगे अच्छी चाई पिलाएंगे और आदत पड़ेंगे तो यह हरो धक्का मार मार के लेके आएगा बावु मुश्य ऐसे करो उसके हिस्से की शक्करों ज्यादा दूद मेरें डाल दो काहे काहे पैसा तो तीनोग दे रहें न मालिक पैसा तीनो करते हैं नामत मालिक बुर्गे नदी हा जबाया अंदा लोल न बिवहल तैस्ट पैसे क्या बोल रहा है उबला हुआ अंडा मांग रहा है इसको उबला हुआ पानी दे ने बोलना अंडा अंदर फिगल गाया गुंगाया पता नी चलेगा थाए पटानी चलेगा प्टाई हें दूर दूर हें आ mandar है आए ऑज Bennett इस हरम सब गहें इस हरा है इस इलाके में बिना शकर के मदलब शकर के बिना ही होता है लिके तू च्छों के हम को मैं गज़ं वेटाय बिना चाय की शकार मेरी चाय तो भग मेठी है अधो तो ही पैसा दे दे माली का भी इतना खर्चा हो गया तो एक चिपस ले ले लेते हैं एक उसको भी दे जबा बुखा होगा जबा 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 मालिक जबा गया गया पाहा गया औरे जान चूटे पर कहा गा पर उल्लू पकाड उसको फुलिस हमकों पकड़ेगी पर कहा गा गा अब पर पोशा हलो अब हलो मैं जीत पॉन बोल रहा है भाई हलो हलो मैं जीत का दोस्त बोलता हूं मोहन जी है क्या देखिए पैसे अभी तक मिले नहीं है लेकिन इंसुरेंस के पैसे बहुत ही जल मिल जाएंगे हम लोग पूरी कोशिश कर रहे हैं क्या है अब तक लाश मिली नहीं है इसलिए यह तो तय है कि वो मर चुका है जिन्दा होता तो आप तक पता चल जाता है आपको कितने लेने हैं मालिक वो देखो वो देखो गात पाठा यहां ठुके बचा है रहे हां त पाठा बेरा होगा तू गुद्टा नहीं हूं यह बील चपान मतला पैसा देना पड़ेगा हूं तो में दूगा, क्या बोला, क्या करेगा तू, में इसको दूगा, किसको, में इसको देगा, तू मतला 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 इसको मारेगा, मारूगा, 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 म पर इधर तो धाओ कहां गाया है इधर तो क्या साला उदर बढ़ते कर देखा मेरा भून रूसको अभी इस पर नज़र का कई बिल्ली की तरह सटक नहीं जाता है इतने दूर मने नाव बहुत साले मुझ्छड गुज्राती की वज़ा से यहां पर छपा के रखा है तक यह उठा के लिके न जाए तब तक शुपाएंगे है वह मुझ्छड ले जाएगा ले जाएगा बोल बो के हपते बर से नाव को पानी में उतर ने दिया अपने मेरी हालत इकनी पतली हो गई है कि चाई पानी का भी जुआ नहीं हो पा रहा है आचु पीपी काम चला रहा हूं मैं तो मैं तेरे लिए बीट समंदर में चाई पानी का दुकान खोलू खोल इसका खाने पीने घास इस सफेद कपड़ में भूत ना चलाए मेरे साथ पे यह सब इसी मुसीबत की वज़े सुआ है मानिय इतरा चौवीस गंटे की अंधर अंधर तुने इस मुसीबत को यह से फुटा नहीं नहीं तो मैं तुझे वोट में चड़ने नहीं दूगा चड़ तो आप ही नहीं कि बीस घंटे के अंदर नाव ले जाने के धमकी दिना उसे मुच्टने तो नाव खुलना खुलना है अलो बार या कुछ लाइए यह से लोड़ो आइसे हिंदीं बोलेगा तो समझ में आगा ना अब आले ता सब्सक्राइब साले एक दुने ने गाज पाठा अब इस बोट को आ पहले इस कमी मेंने को अंदर जाने दे एफ्ल अपना दाया पाराँ रागे रख शायद इस मनुष के कदब हमारे ली अच्छे हो ए दाया पर आगे रख यह गुगो दाया मतलब यह पर आगे रहाँ आपर दो पारे ठीम यह पर फिर शमाटने गूँे यह दाको भाने दृ प्रेटपॉम पिछे में जा रहा है, बेवकुम नाव आगे जा रही है मुच्छड गई नाव पानी में मैं पानी में कुछ नाव तो वो मुछड लेके चला गया ना यह सला मनुष जहां भी कदम रखता है तो मालिक मालिक बस बहुत हो गया आज तो इस बात का फैसला करी डालते हैं कर जा फैसला सीधे चलते हैं मुछड के घर फिर मुछड को बोलते हैं कि नाव वापस करता है कि नाई फिर मुछड बोलेगा कि नाव वापस महीं करेंगा तो तो हो गया ना फैसला को कच्छोदा अंदर क्या को सोजो वह चोड़ जाके तेरे मुछड को गुजराती में बोलके गुंडिया पाओ आई वाच्छे अब यभी बोलते साथम पांडिया भी है यह अब साथम कुंगा बहरा भी है और बोलना उसको कि हमारा दिमाग बहुत घरम हो चुका है और सदूर्वत पड अंदर है चला के चूरी परवान चो अरे पहलोवान के मारूत इवान कोई फोर्क ने परता को भुछ को तो तो मैं जाओ अंदर है अजव चरव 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 पगड़ नंव मांगने के लिए सही वक्त पे आया मालिक अधि को कि आ बोबी ने बी आओ महरती क्या लेने आ यहाँ है नमस्ति शिट जी अब बोट लेने आए हूं वोट ये गुजरात है गुजरात यहां ना बोट ना बाटली है निकल नहां से ऐसा मत कीजिए सिर्जी पेट पे लात मत मार ये गरीब आदमी हूँ मैं तो इतना रीदी क्यों कर रहा है पूचे बोल उस दिन क्या बोला था जब मैं तेरे पास पैसे लेने आया था सब के सामने बोलता है मेरी मूचे मुढ़ा के गदे पर बिठा के पूरे में गुमाएगा चाथ निकाल मूच मेरी आप मुझे याद निकाल में कहता हूं मैं यह ऊच्छा जाने दो वो तो याद होगा ना जो तुने मेरे आत्मियों से कहा था जब वो पैसे मांगने गए थे तुने कहा था अए यहा गुजरात नहीं है मेरा नागा है मेरा उस दिन जब आप नाव में थे तब आपने कहा था अब आपने ये भी का था कि इनके टुकुड़े टुकुड़े करके मचलियों खिला देंगे बोला साना मालीक मेरी माँ को उंगली दिखाता है और प्रणाम करता माँ को तुझे गुजरातियों की ताकत का अंदादा नहीं है अगर तुझ में हिम्मत है तो अखाडे में आ दो तो हाथ कर और हम में से किसी एक को हरा अपनी नाव वापस ले जा बहुत अच्छा मोका है मालिक एकाद को ठ सारी माफ माफ हां ले क paganा जलो ओशर अल्ओा के टे सेरे मेटे को पहाड करूं मालिक क्या हुआ उस तो चड़ी पैंई है तो इसमेर आइवक्स लेकिन अच्छा लेकिन मैं ने अब इसके पास है वो कैसे अजय मैंने बोट पर चट्डी चुकाने को रख़े थी बोट गई चट्डी गई वह नहीं पहले बोट फिर लंगोट क्यों बहीं वहाइं अभी से पसीना चुट गया नहीं पसीना नहीं लेकिन अगर कुछ और चूट गया तो उसे रोकने के यह मत समनना कि हम लोग डरपोक है, नहीं, मेरे दादा पर दादा लड़ा कुथ है, और इसके खांदाल में तो, शूरवीरों के खूंद उड़ रहा है, हाँ, इसके मेरी जगा ये लड़ेगा, हाँ, मैं कैसे लड़ सकता हूँ, क्यों, तुम शूरवीर नहीं हो, मैं मैं हू हाँ भी पता चलेगा आदमी को अरत का नाम देते हो, सरासना इंसा भी, मैं निलनुगा इसके जाथ पकाड, पकाड उसको पकाड, इसके लिने वटेक भाल, मैं पकार इसको आया। ठर्व Index तीर दे और थीर के एक टूकणा फेग सूरत बहा और एक टूकणा फेग हंदामाद मा तीराख भुमार्त दो आप नहीं, नहीं को यह नहाँ यह कहोंगा wed यह कुंगा इसको छोरो मारो तो देखो यह मार नहीं थी तो यह तो हमारे लिए खेल था यह यह खेल था मार तो अब पड़ेगी देखिए देखिए हमें मारने से यह हमारी नाव पर कभजा करने से आपके पैसे थोड़ी जुगते हो जाएंगे तो और मैं क्या करूँ देखिए आप मुझे मेरी नाव वापस दे देजिए उससे बेच कर मैं आपके सारी उधारी चुका दूँगा सच नहीं मुझे तुम पर बिलकुल भरोसा नहीं है अगर मैं तुझे तेरी नाव दे दूँ तू छू मंतर हो जाएगा नहीं एक ही शर् किसना कुछ तो चाहिए जर जमीन या जोरू यह भगवान अब में जोरू कहां सब आपको मुझे पर भरोसा नहीं है नहीं है तो जब तक मैं वापस नहीं आ जाता यह आपके पास गिर्वी रहना बस यह यह कौन है यह यह मेरा इकलोता पती जाए बड़े बड़े प्यार से मैंने इसका जतन किया मैं नीचे नहीं रखता था कि उसको साब काट ले सर पी नहीं मिठा ताकि चिलक हुए उड़ा के ले जाए इसे हमेशा मैंने मैंने अपनी गोल में रखता है गोल में मेरा प्यारा बती जा कर नहीं है मैं तुम्हरे बगर एक पल भी जिन्दा देरे से हाह का करूं मैं मेरे पास और कोई रास्ता भी नहीं है जब तक तुम्हरे चाचुट के पैससे नहीं लाटा देते तुमको यही रहना पड़ गए आप मेरे जैसे गरीब के बगर एक पल नहीं रह सकते हैं तो अपने इस कलेजे के टुकड़े के बगर कैसे जिन्दा रहेंगे माले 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 चुम रहे तो तू भी इसकी जुदाई बरदाश्ट नहीं कर सकता है तो ठीक है इस टिड़े को भी यहीं छोड़ दो क्या ने यह नहीं हो सकता क्या क्योंकि मैं अपने माले के जिदाई वर्दाश्ट नहीं कर सकता यह बांडिया यह बांडिया तेरी जुदाई का गम में सहलूंगा बांडिया सहलूंगा जा मौलेक मैं अपनी नाव लेकर जा रहा हूं लेकिन मेरा कलेजा और मेरा कलेजी का छिलका यहीं जोड़कर देखा देखा चोहां से खिलवाड करने का अंजाम भाधा प्ला रखना और में दो तारिक को आउंगा टारिक अरे माइने में दो तारिक को होती है ना नहीं होती है मालिक जाओ जाओ जोओ जाओ तुम अगर मेरा सुनोगा मेरे हिसाब से चलोगा तर तुम अगर मेरा सुनोगा सुम अगरी अगरी जपारी निसाब से चलोगा तो मेरे अशुचा होगा नहीं तॉक कुछ भी बोलो यह नहीं सुनने वाला कैसे नहीं सुनने वाला मैं इसको सुनता कर दुआ लगा duża क्या चबाश कुर B तुमेरी बाद सुनेगा क्या यह दिखा हों अपने हाथ की घर्मिय हुई तो बला पुछ दिखाता हूं अब एक नहीं दो किया बात है क्या नहीं दिखा ठाम नहीं महिम सा इन लोगाँ नहीं जाति Ein Lal Tr defect ura öb तुम दोनों में से जूत अची तरह पॉलिश करना किसको आता है मुझे नहीं आता इसको बहुत अच्छी तरह आता है मास्टर है मास्टर तेरा क्या है बांडिया क्या डांडिया बांडिया अच्छा डांडिया देख पहले तु जूता पालिश करना सी नटवर इस घर के सारे जूते लाके इसको दे दो चल मोची इतने सारे जूते अगर में फुट पास पालिश करता तो इतनी कमाई होती कि ये ख़ते के अंदर में एक नाओ खरी दिलेता ये लोग ये थोड़े से और पुराने जूते हैं इन पर हाद साफ करके अच्छे से पॉलिश करना सीखो और नहीं भी देंगे और कुछ जूते पैरों के साथ चल कर बाहर गए हैं जैसे वापेस आजाएंगे वो भी देंगे अच्छा ये बताओ तुम दोनों मेंसे अच्छी तरह कपड़े धोना किसको आता है एक और काम ये तो मैं हर्गिज नहीं करूँगा मैं बहुत अच्छी तरीक इस प्रदोता हूं इसको बिल्कुल नहीं आता मैं इसको बिल्कुल सिखा दूँगा नहीं, नहीं, कपड़े महहंगे हैं. जो नहीं जानता वो धोएगा, तो कपड़े फट जाएंगे. तो? ये काम तो तुम को ही करना पड़ेगा. खस-खस, तो खस-खस के मरदा ना इच्टे! केती किसनों भारते! दूभी घाट किदेरे? एक बात बताओ, यहां के लोगों ने पिछले दो साल से कपड़े नहीं दोए क्या? इह, फाल तु बातों मैं वक्त बरबाद मत करो, बाकी लोग भी अपने कपड़े ला रहे हैं यहां लाने दो लाने दो बुरे गर के कपड़े लाने दो और पॉडोस्तों से भी बुचलों उनके कपड़े उनको लाने दो यह सच्टा अच्छा साव उन्हें इसलिए तनी मस्दूरी करवा रहे हो प्रॉब कि लेंगा है कि शरकर सकतम्भू यह नो टंकी, ए नटवर, एक बात बताओ, इस घर में कितने परिवार रहते हैं, 15-16 परिवार, तुसको घर की बोलते हैं, इसको जिला गोसित क्यों नहीं कर देते हैं, काम कर नहीं, तो तुदे रसी में सुखा दूँगा, हाँ, यह कुर्ता किस राक्षस का है, यह कुर्ता हमारे बड़े साहब का है, मतलब इन राक्षसों में से और भी एक बड़ा राक्षस है, यह, नीची अवाज में बात कर, यह लोग तो कुछ भी नहीं है, असली साहब तो वो है, मंगल सिंग चोहान, गुजरात गय है, आने वाले है, यह, हलो, हलो, प्यत्नों खाड़ो गढ़ा खोद जाके साले गुजराती समझता रही, मेरत पड़े की तब मज़ा आएगा, कपड़े धोदोक मेरी हालत खराब हो रही, ऊपर से गढ़ा खोद, मैं कोई बंदुआ मजदूर हूँ, आरे पेट में खाड़ो पूर्वा का मतलब मालूम है, वो खाना खाने के ल गुंगरा, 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 मैं तो कुछ और ही समझ रहा था, अब कुछ नहीं हो सकता, इस घर का असूल है कि एक बार किसी नह माना कर दिया, तो दुबारा उसको खाना नहीं मिलता, अब कुछ नहीं हो सकता, क्या, हो सकता है, एक बार सब का खाना हो पागल हो गया इसलिए होश्को बैठा अबे ग्रोंचू यह तेरा मालिक नहीं है यह बड़े साप की कलोती भेंट के कपड़े जरा से भी भड़ गये ना तो बड़े साप तुझे फाट डालेंगे क्वेर प्रॉप खटा शू काम छे मुझे गुजराती नहीं आती इसलिए जब उनुन खाने के लिए बुलाया तो मैं गया नहीं मुझे थोड़ा खाना मिल सकता है क्या हाई शू शू तो मैने कपके पॉलिस कर लिये और कपड़े भी ढ़ दाले अब मुझे क्या क्या बुला सर व्र आकशिक में आप बव्रागणुष के शोड़ी हां थाघरो चोली आप दोना पूर आप दोना पाल्या लैच को यह भागणुष के यह जो से ऐखे घृचिए अगर आपको अतराज ना हो तो मैं आप ले ले लधां यह आप तर दूमने जरूर कोई गडबड की होगी तब ही तुम्हारी यह हालत बनी है यह तो अच्छा हुआ कि मैं सही वक्त पर पहुंच गया नहीं तो वो लोग तुझा मान मन के दाल ढोकली बनाते भी ते और शाम को खाव भी लेते थे यह किस तरह के लोग सुबहे से साम तक काम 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 खाना हराम यह प्राणी यहां बैठा है यह जब आड़ा है अरे तुम्हें समाचार मिले रसोई घर में उन लोगों ने हमें बरतन की तरह दुआया है वहां भी मारा रोता क्यों आप कहीं मां जाना हां यहां बैठ बैठ यहीं मिलेगा मार नई खाना यह ले प्लेट ले दो यह किस जानवर की चमड़ी है नई जब आती है तो इसे सूखा के से खाओ इसके साथ कुछ तो चाहिए अचार मिलेगा आचार जोई है जोई है जोई है आले चार एक बे तईन चार पांच छो हाथ दोए क्या 24 गंटेस कपड़े दो रहा हो भी साबुन से अब यह हाथ में दो इस खाने के लिए अरी मिलेगी काटने के लिए शुकर करो बाकी दिनों के हैसाब से आच चपाती नरम है तो यह है वो तो नई नमूने जो काम के लिए आए लड़के अच्छे हैं बहुत म अच्छा तुम्हें फाइस्टा होटल से खाना लाके दे चल दी खाओ और काम पर चलो ने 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 मुझे इतना मजबूत टिकाओ खाना काने की आदत नहीं है अरे इसे देखो कैसे चुपचाप खाना कह रहा है इसे तो कुछ भी देदो चुपचाप खाएगा और कुछ भ जिनके बारे में तुम बात कर रहे थे नी ने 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 यह वी एक में साब है लेकिन इस यसे बड़ी और लेक्षारी बोल नहीं सकती लेकर सुन सकती है आज शुरुति शुरुति चलो मेरे साथ मुझे तुम्हे कुछ दिखाना है अरे तुमेक मेरे साथ मैं तुम्हेक आदमी से मिल्वाना चाहते हूं चलो ना ये देखो ना वो बोल सकता है ना वो सुन सकता है लेकिन देखने में लगता नहीं कि वो गूंगा या बहरा है इउनको को आइं क consig नावार काहiveness provoc ! जबालियो घॉल रहे हो दॉनके नहीं जबालो तरे जान कि लूंका मालिक माफ कर दो मैंने आपको देखा नहीं अरे देखा नहीं तो तेरा निशाना बराबर रांग के नीचे कैसे लगा नहीं नहीं मैं तो इसको मारा था किसे इस बचारे गुंगे जीव को अब तुझे दिखाता हूं मजा रुको यह पकड़ो पकड़ो अब तुम इसे मारो मारा सुनों पिल्कुछ यहीं लगना चाहिए है यह कुंगे मैं तरह भाई हूं साले यह तोड़ दे हां यहां बाब साले कुछ भी हो मंगल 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 अरे आप लोगों को मंगल के सिवा कुछ दिखता है कि नहीं मंगल आपका बड़ा भाई नहीं है वो आपके बड़े भाई का लड़का है अरे मैं मानता हूं मेरे बड़े भाई का लड़का है लेकिन मेरे लिए तो वो बड़े भाई से भी जो वो कहेगा वो इस घर का कानून होगा और सब को मानना पड़ेगा तुमको भी सबस्सक्राब सबस्सक्राब मंडप की टांग का प्लास्टर नहीं हो सकता ना ये सारी चीजे मेरी है मजब चाहूं यहा सकता हूं समझा कि नहीं ए चल फूट ए त्या फूट समभाल कर काट जाल काटने को बोलाता ये क्या कर रहा है सामने खड़े रोगे तो लग जाएगा क्या हुआ अरे वही तो मैं पूछ रहा हूं क्या हो रहा है तुमको चाहिए क्या है अरे इसे मैंने बांदा है तो मैं ही ले जाओंगा अरे इसको तो छोड़े इसको मैंने बांदा है अरे मैं इसके बारे में नहीं बोल रहा हूं यह तो आप भी एची तरह जानते हैं और इस घर के सभी लोग जानते हैं कि साधी होते ही मेले जाता हूँ ए बाबू, क्या हुआ? ओ, साभू, मैं कह रहा था कि ताय लंबी कर दिये क्या बांदा था इसने? शादी के लिए बांदा था किस की साधी? शुरुती मिम्सब की अच्छा, तो यह है शुरुती का पती? हे? क्या बक्वास कर रहा था? मरवाएगा क्या? अरे वो चिल्ला चिल्ला नहीं के रहा था मैने बांदा है, मैने बांदा है बांदे का मतलब शादी का मंड़ा बांदा उसने कोई मंगल सुत्रे नहीं क्या? यह मंडब है? मैने तो सुचा जा रहे तुम्हारे काओ में ऐसे घर होते हैं? साला डॉंकी, यह घर नहीं महल है बड़े साका हुकम था कि इस घर को आलिशान महल की तरह सजा दो शुरुती मिम्सब की शादी है ना? सादी कब है? तारिक तो कब की निकल गई जिस दिन शादी थी ना उसी दिन शादी तूट गई सादी के ही दिन सादी तूट जाना कितने दुख्की बात है इसी मंडब में शादी तूटी थी और इसी मंडब में शादी होगी ये कसम खाई थी मंगल ने इसी मंडप में अब एक कसम क्या तेरे से पूछ कर लेगा वो ज़्यादा पड़बन मत कर भड़ा तो तुझे मिल रहा है न देखो सेग जी फसाओ मत मुझे पहले ही दो-तिन शादी और एक मंदीर का तिवार इन सबका एडवांस ले चुका हूँ ये मंडप खोलकर मुझे उधर लगाना है अगर तुने इस मंडप को हाथ लगाया तो मैं तुम्हारे हाथ तोड़ दूँगा मजाग कर रहे हो या सच बोल रहे हो सच बोल रहा हूँ तो फी ठीक है बाकी ऐसा मजाग मुझे बिल्कुल पसंद नहीं हाँ और हाँ अगर उस लड़की की शादी कभी नहीं हुई तो भगवान के लिए ये मत कहना कि इस मंडप को उसकी शादी के असमारक के तौर पे छोड़ दो अरे जब मंगल भया ने खसम खाई तो घर के हर आदमी ने खसम खाली कि जब तक शुरुती नहीं साब की शादी नहीं होगी तब तक घर में कोई दूसरा आदमी शादी नहीं करेगा यो नहीं करेगा तो अच्छा होगा नहीं, तो शादी कपड़े दोते दोते मैं शादी के लाइक नहीं रहता है। लेकन मैं चाहता हूँ कि ये शादी किसी भी हालत में होने चाहिए। नहीं तो मेरी शादी कब होगी। तुम्हाइक उमर के हिशाब शे इस घर में एक ही तुम्हाइन लाइक और थे वो मुच्चड की बीबी है लेकूं उसके लिए तुम्हे उस मुच्चड को रास्ते ठाना पड़ेगा ए बखवाद बंद कर रहा है मेरी तो वो रूपा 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 के बन्यान से साधी करेंगा तू अबे चो वो बन्यान नहीं है वो तो घागराच छोली है जो रसोईगर में चप अरे जिसने तरी पिटाई की ती ती आ कमरा में अरो अबां-ज। भॉनिंद है जो रुखच्छ्टरी परॉपा जै shipping गज्या़शा जब गई है इसलिए मुझे अलग अलग तरे की आवाज इस उनाए दे रहे है जोड़ा चेतन याद तो पी आतो पर तू सोजा मैं सोजाता हूं कि अगर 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 कि अगर कि अगर कि अगर कि अगर लेकर एई सोजा क्या हल लाऑर है जुप कर कुटे सोजा एए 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 इसलाएदर कोई है नहीं मेरी बात सुनने वाला अरे मुझे बोलना है इतने महीने से मैंने अपनी आवाज नहीं सुनी है अरे कोई है क्या अच्छा तो तुम बोल नहीं सकते लेकिन का सकते हो बस बस ये बतावे नाटक क्यों किया तुमने ठीक है तुम्हारा मुझ खुलबाने का रास्ता है हमारे पास चलो में साब ये कहां कायब हो गया मैं यहां हूं हम आपके चैड़नों में वो क्या है कि मैं कभी-कभी बोल भी सकता हूं और कभी-कभी सुन भी सकता हूं मैं थोड़ा अलग तरीके का गुंगा हूं पनी सज पताँ मेरी उर्रण किड्नी नहीं है तो गुंगा कुल बननता है तेरी किट्नी के तरी मुह में जब बननहीं नहीं व डॉक्टर ने का था करा। क्या दिल के दोरा भी बढ़ सकता है, तो चाचा ने का, गुगा बेरा बन जा, इससे तुझे काम भी नी करना पड़ेगा, और लोगों के दिलासा भी मिलेगा, प्लीज, प्लीज, जब तक मेरे चाचा पैसा लेगें नियाते, मुझे रड़ी दीजिए, एक किट्डी वाले का दर पानी पीना बंद करवा दूगा, क्या, वो कैसे, मैं जहर खा के, इस कोई में कुद के अपनी जान दे दूगा, ठीके ठीके, इस बार तो हम तुम्हें छोड रहे हैं, लेकिन इस घर में अगर तुम्हारी असलियत किसी को पता चली ना, तो अपनी दूसरी किट्नी भी खो जाओ, ओके, कर रान बेर को एक, सपना आया, कैसा सपना, सपने मैंने देगा, कि हम तीनों बैठ के, तानू पी रहते हैं, और ये गूँगा, हाहा, बोला, चुपकर बेगुट्ते, यही बोला तो नैस ने, हाहा, तेरे को कैसे मालू, मेरे सपने में ये क्या बोल रहा था, अरे तुमने बोला ना, हम सपने में तीनों बैठ कि दारू की रहे थे, तो मैं भी छुनूँगा, मैं कोई बहरा थोड़ तेप्पू, लेकिन अटवर तेरे सपने में यहाँ, समझ गया, समझ गया, समझ गया संदेचाए आया है है कि कैसे घर्मा करें देखो शुरुती दिक्री की शादी तैब हो गई मंगल नहीं ये फैक्स बेजा है शुरुती में तब आपकी शादी पक्की हो गई शुरुट शुरु शुरु आसी नहीं हम लोग मिठाईर लेकर जायेंगे फिर उसे बताएंगे चलो शुर्ती दिक्री शुर्ती दिक्रा तुम्हें इसमें से जो पसंद हो ले लो तुम्हें एक खुछ ख़बरी सुनानी है पूछ रही है दहेश में उन्होंने अमारी कितनी जायतात मागी है तुम उसकी चिंता मत करो दिक्री वो मंगल समार लेगा लो मुँ मिठा करो लेली दिक्रा एमदाबाद की दो कंपनिया और यहां की बहुत सारी जायतात उन लोगोंने मागी है तो ये बात तो साफ है ना कि उन लोगों को शूती नहीं शूती की डॉलर चाहिए तो इसमें गलत क्या है दहेज प्रथा तो बर्सों से चली आ रही है कोई आज की बात थोड़ी है एक बार जायदात उनके हाथ लग गई तो वो उन पर एक बोच बन कर रह जाएगी और शूती किसी पर बोच नहीं बनना चाहती तो क्या इस वज़े से शूती में सब को हम पूरी जिन्दी घर में बिठाके रखे मंगले कैक तो विचारी ने लगना नकी करे आशे ने बराबर मंगल बिना सोचे विचारे कोई फैसला करे गई नहीं वो विचारा सारी जिन्दगी सिर्फ तुमारे लिए ही तो जिया है शूती तारे तारा भाईनी बात मानी ले भी जो ये आप लोग समझ क्यों नहीं रहे ये सब उसे पसंद नहीं है देखो हम सब जानते हैं मंगल जो भी फैसला लेता है इस घर में वही होता है तो हम सब की भलाई इसी में है कि हम उसकी बात मान लें अरे शूती एए अरे ये क्या ये रोने का वक्त थोड़ी ना है चलो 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 अभी तुम्हारी शादी हुई तो नहीं है ना चलो उठो ना उठो मैं और तुम्हारे भाईया से बात करूँ मेरी शामत आई है क्या अरे कोई उनसे कुछ भी कहे लेकिन उनकी खोपड़े में कुछ ने कुछ ने वाला है सबको मालूम है तुम्हार लिए उनका प्यार बढ़ते बढ़ते इतना बढ़ गया है कि वह पागल हो गया है पागल एई लेकिन तुम चिंता मत करो तुम्हारे भाईया को पता भी ना चले और तुम्हारी शादी भी टल जाए ऐसा एक तुक्का है मेरे पास किस तरह के कपड़े पहन रखिये तुम्हें अरे वो यह वो पहलवान का कुरता है नाइट्रे समझ के पहन लेता हूं तुम्हें मुझे क्यों बलाया येलो ताथ क्यों देखा रहे हो नहीं वो मैं प्रेम पत्रन नहीं लेता हूं मुझे शरम आती है एक मौरूंगे ना तुम्हें प्रेम पत्रन नहीं लेता है येलो क्या है हिंदी में तो लिखा है तो मुझे भी समझ में आता है हू शूरूती नो आशिक पोडू संदेशा है कुछरात पहुचाना है अरे लेकिन मेरे पास इतना टाइम थोड़ी है के मैं गुचरात पहुचा किया हूंगा तुम्हें गुचरात जाने की जरूरत नहीं एक बार तुम्हारी आवास पहुचा तक इतना ही काफी है येलो मेरी आवाज अपनी आवास में पड़ो हलो जैचन राठोर बोलुच्ट तमे कौन हाँ कोई जैचन राठोर है तुम बात करो अच्छ चा ओकर अलो हू शूती नो आशिक बोलुच्ण कि अमें बेवज थी प्रेम माँ चाहिए अमें बने एक बीजी वगर जीवी नहीं चाहिए अने जो कोई मा नो लाल वचमा आवी अने शुरुती नी साथ लगन करवानी कोशिश करी तो अमारा बनना नी लाश तने मंडप माँ जोवा मंचे समझेयो के आप दोनों का चकर दो साम से चल रहा है और तुम दोनों इक दूसरे के बगार जी नहीं सकते अच्छा और अगर जैचंद अरशूती के शादी हो गई तो तुम दोनों की लाश वो इसी मंड़प में पाएगा अरे फिर तो ऑन दोनों की शादी टूच गए और इस के समयंता कि अगर किसी को पता चल गया कि तुम बोल सत्ती हो तो तुम है सुरो मैं हुआ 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 यह संदेश तुम नहीं वेजा है अमारत यह संदेश नहीं गुजरात समाचरावी छे हुआ नहीं नहीं मैं प्रेम संदेश की बात कर रहा हुआ अकबार की नहीं अकबार इटले शू, चोको भार खबर छे, बीयर बार खबर छे, बीरबल अकबर खबर छे, अकबार मती खबत देखो, तुम्हे अगर प्रेम पत्र लिखना है ना, तो उस भाशा में लिखो, जो मुझको समझ में आये शू? मतलब की, अब मैं इसको पड़ता हूं, तुम मुझको इसका मतलब समझाना ठीक है, ओई, कोकर है, लाइट में, हूँ शूतिना आशिक बोलनुचू, आमें वे वस्ते प्रेमेच ही है, आमें बनने एक भीगा बगा जीवे ने चके, अन्ने जो कोई माई का लाज पाच्वा को अन्ने जया हुआ झालिज का लाइट झालने एगिसे प्रेमाझा जा खालने इसका मतलब कालने यआू, को भीडरा मतले में जीवे वहांविंए हूँ प्रेमे को चके कि लिए सब्सक्वा उडरीन को ले झालने यखतना परे खL झाया! कानातुन, कानातुन! क्यो के अ कि यह जीर आइसा! ने, रहाँ! हँ? ने, रहाँ. ने, रहाँ! ने, रहाँ, ने! रहाँ, रहाँ! आप मेरी बाद कुलो भाईया उसा मत मारिये प्लीस नए जू किया तुने केस ने कहा था तुछे करने के लिए बदा बदा वर ना जान से मार दूगा तुझा बदा अंगर अंगर आप बीच में मता ये काका इसी कमीने ने फॉंग किया था इसीने मेरी बेंद की शादी तोड़ी है नहीं इसीने बोला था कि मेरी बात सुनो वो बोलने ही सकता गुंगा है यह हमारी शूरूती की तरहे बेजबान है रात को मुझे पर किसी ने चिट्टी फैंके मुझे छेड़ने के लिए उसे छीन का भाग राता है एक अंजान फोन की वज़े से उन्होंने ये शादी तोड़ दी फोन की बात अगर उन्होंने मान भिली तो कोई बात नहीं हमारे एक्सपोर्ट और ट्रावल एजिंसी का दंदा अगर उनके नाम कर दे तो वो सी दिन शादी करने के लिए राजी है तो तम्हें ये वनी शारतों माने ली दी जी मान ली मैंने का जो भी मांगोंगे दे देंगे सिवाए मेरे बहन के क्या समझते हो लोग मेरे बहन मुझ पर भोज है जिसे मैं ऐसे भैग दूगा मुझे पैसे के कोई फिकर नहीं मैं चाहता हूं तुझे ऐसा लड़का मिले जो तुझ से प्यार करें तेरी दौलत से नहीं वो दुनिया में जहां भी हो मैं उसे डून रहूंगा वो जो भी मांगेगा मैं उसे दूँगा अपनी चान पे मंगल फिकर क्यों करते हो मंगल वो मंडप इसकी शादी के लिए बनाया था उसी मंडप में इसकी शादी होगी जी काका जी मुझे माफ कर दो हाला दैसे हो जाएंगे मुझे पता नहीं था लेकिन मुझे पता था उस पहलवान का पहला गुसा पढ़ते ही मैं समझ गया था यहाल होने वाला अब तुमारा या रहना ठीक नहीं आज ही रात तुम्हे याशे चले जाओ चला जाओं, कहाँ? कहीं भी, अगर तुम्हें पैसे चाहिए, तो मैं दे दूँगे किते दोगी? पांटसो चलेगा क्या? पांटसो? उस पहलवान ने मुझे जैकी चाहिन की तरह चारसो पांटसो घूसे मारे उसका सिर्फ पांटसो और अगर कोई साइकल वाला भी मार देना तो पांटसो ज्यादा मिलता है तो तुम्हें यहां से जाने के लिए कितने चाहिए हैं? तेरा लाग नब्बे हजार बस इतने ही? यह तो बहुत कम है ऐसा है क्या? अगर पूरे पंद्रा लाग देदू तो क्या? तो सादा पका हां? एकदम पका ज्यादा होशहारी दिखाने की कोशिश मत कर अगर भाईया को पता चल गया कि तु बोल सकता है ना तो तुझे जैकी चैन की तरह नी माइक टैसन की तरह पीटेंगे इसलिए मैं बोल रही तो यहां से रफुचकर होजा समझा क्या? कल सुबा तो यहां पे दिखना नी चाहिए ए शाणी, रुक क्या सबजती है तो अपने आपको? मुझे दमकी दे रही है वो कागज जो तुने लिखा है ना अभी भी उस पहलवान के हाथ में है और यहां पे सब लोग जानते हैं कि मैं कल का आया वाओं मुझे गुजराती वुजराती नहीं आती और वैसे भी मुझे उसकी तोड़ने में क्या दिल्चस्पी हो सकती है मैं उसका प्रीमी लगता हूं क्या यह जादा गुस्ता मत दिखा उस कागज में लिखाई तेरी है यह साबित करने के लिए मुझे उनसे सर्फ इतना ही कहना है कि तेरी और उस कागज की लिखाई मिला ले उसके बाद जवाब तो ही दे ना और अगर मेरी हट गई ना तो मैं उसे यह भी कह दूँगा कि तो जिस बात की जलन थी कि वह लोग सर्फ उसकी शादी के बारे में सोच रहे तेरी नहीं इससे उनको यह भी शाक हो जाएगा कि इससे पहले वाली शादी तूटी है ना वो भी तेरी वजएसे तूटी है और अगर गलती से मेरा मुझ खोल गया ना तो तो तेरी हैपी दिवाली शरू प्ष्स बूम गुडनाइट सालो कुत्रो गुंड्या बहु रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ शाल जाओ जाओ मैंतो यहां पर युद्ध करने आया हूँ यूद शाला मेरे भतिजे को मारता है धेमना साला गुंडए गुंडए मत बनों अकर उनको पता चला मैंने तरको बताया तो मुझे नौकरी साथ दोना पड़ेगा रात मार उसकी नौकरी को चला नौकरी मैं तुछा दुन्दा कल से आज मेरी बोट पे आरे मैं बोट पे क्य काम करूंगा अरे तेरे को ऐसा डरावना बना के सलिया कुसर के किनार पे खड़ा रखूंगा तो कहुए भी मचली को परेशान नहीं करेंगे मेरा भतिजे को मारा है ना जब तो के मसला सुलचतानिया मैं यहां से नहीं जाने वाला हुँए आगे गुज्रात की पूच बोलता कि गल्ती हो गई हाथा देखो तुम्हें काम करो तुम अपने भतीजे को ले जाओ पैसे बात में दे देना आपने जबान दिया दिया अभी गिरकिट की तरह रंग बात पटलो क्या कहा था आपने कि जब तक मैं आपके पैसे नहीं लोटा था आप उसको छोड़ना आपने को चैये भी नहीं आरे मेरे बात में बिच में याने का हा मेरे पैसे का मामला अलग है समझ के लेकिन ये उसको जो मारा पिता उसका तुम हिसाब करो कि थोड़ा आइस्ता आइस्ता मंगल अंदर है अरे माई कोई मंगल शनी से नेडरता हूं और मैं भी खारवा का बेटा हूं जब भी मचवारे का बच्चा रोता है तो मां क्या बोलती है पता है सोजा तो गुंडिया पाब आप अजए का सोजा ये तो मैंने बहुत बार अज़ए सुना है अरे मुष्रम भी सुना है अरे तुमारे मंगल पंगल को था भड़ता हूं तरी मंगल बातली का बुला अलाँ एक अधी लगारे का बुला दुछ भी हूए अन्जाने में हूए अज़ती हूए पूल थी शेजित्का मां प्रास्चित का चुकां अगा वसे 20,000 सालरी ठीक न तबर आगर मुझे खोला बीस हाजार हाँ समाल के रखना यह से हिलाना भी नहीं नहीं मैं एक तारिक को आऊंगा और यह लिखे जाऊंगा चोर इस्तरी चोरी अरे नहीं नहीं पकड़ेंगे न तो तेरे जैसा जबा जबा बना नहीं इस्तरी गायब जाब उनके धंदे में मुझे 18,000,000 की खोट गई है देखो इस बात का किसी को पता नहीं चलना चाहिए पैसा मिला जी नहीं मिला तो फिर यहां हाथ लटकाए हुए किसली आयो एक नंबर के निकम में हो तुम पैसा वसूल नहीं कर सकते जब मैंने इसे इस गाउं की वसूली की जिमेदारी सौंपी थी तभी मैं समझ गया था यह कंपनी डूबेंग मंगल से चुपा कर चुप चुप के मैं तुम्हें इतने सारे पैसे लेता हूँ और तुम मुझे ही डुबा रहे हो मैं क्या बताओ शेट जी वो जीतू नाम का लड़का इतना चालाग था कि सब उसकी बात उमें आ गया मैं भी आ गया अरे पैसे तो मेरे डूबे ना तु कर उसके बाप का गला दबोचो फटा फट पैसे मिलने शुरू हो जाएंगे अजी गला दबाना तो कुछ नहीं लोगों ने उसकी हालत इससे भी जादा खराब कर दिये वीज बादार में उसकी धोटी उतार दी घर पे पत्थर फेंके आप तो लोग बोल रहे हैं अगर उ ही सउली इसे कहते हैं लेंदार इसे कहते हैं असली हिंदुस्तानी हिसाब लाइओ हां ही जगा इत मिनिट के बच्छे ने इने-先 ऐडाम की अभाई साब ओती वाले था अव्य सुल्य परभाध सिंह जोहान की बेठी मिनाक्षी आप क्या किसी जीत नाम के लड़के को जाने हां, क्या हुआ। अच्छी तरह जानते हैं। बहुत अच्छी तरह है। अबल नंबर का धोक अबाज था वो। रुपय लेकर पैसे लेकर गायब हो जाता था। अब वो मर गया तो उसकी लाश भी हमको धोका देनी। वो भी गायब है। उस साली के लाश जब तर नहीं मिल जाती, मैं चैन से सो भी नहीं सकता है। उसकी कोई तस्वीर होगी आपके पास? कहीं भी उसकी लाश मिल जा है। उसको पहचानने के लिए सुबूत के तौर पर मैं हमेशा उसका फोटो रखता हूँ अपने पास, यह देखो। पूरे गाउं को धोका दिया उसने, भरोसी के लाइक नहीं है वो, जूट पर जूट बोले जा रहा है, और वो गुंडियाबाव का कुछ भी नहीं लगता है। उसके पिताजी स्कूल के हेड़ मास्टर है और उनको भी नहीं छोड़ा उसने। उसकी वज़े से पूरे परिवार का जीना हराम हो गया है। जब भी काम होता है, ओफिस के लोग छुटी लेकर चले जाते हैं। ये रोकड़ा शाम के फांच बज़े तक मैता साब के पास नहीं पहुंचा तो खट्या खड़ी हो जाएगी। देखो, ये रुपया पांच बज़े, पांच बज़े मैता साब, मैता, टोपी के पास पहुंचना चाहिए। नहीं तो सब गड़ पड़ हो जाएगा समझे अरे मैं तो सीख गया बड़ा असान है ये लो जल्दी से से गिल लो बराबर है के नहीं और आ जाओ भाई अपिता जी अभी तक आई नहीं दूंते दूंते तुम लोग फिकर मत करो काका जी आ जाएंगे वो लोग बहुत पैसे लेकर गए और साथ में वो लड़का भी है वो गुंडिया भाव का भतीजा अगर उसने कुछ नहीं नहीं वो लड़का ऐसा नहीं कर सकता मैं जान यहां पर है क्या उनके जाने के बाद किसी का यहां पर फोना है नहीं हमने बहुत जागा ढूंडा लेकिन अभी तो नहीं कोई खबर नहीं आए जो कि से मेसेजर साब साब उसको गिरफ्ता कर लिया है लेकिन वो कुछ बोल नहीं रहा है वो आत्मी हमें मिल गया है लेकिन पूछने पर कुछ बताने रहा जाके साले को तो चापट लगाँगा ना तो पोपट की तरह बोलना शुरू कर देगा चलो पिदाजी जाओ आपको शुथ है का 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 कैसे वह आई कुछ नहीं कुछ नहीं गबराओ नहीं ठीक हो नहीं मैं ठीक हूं चोटा साइकसीदेंट हो गया वो अच्छा हुआ के कनिया साथ में था उसने बचा लिया मुझे अस्पतार लेकर गया फिर जिसको पैसे पहुंचाने थे उसको पैसे पहुंचा के आया फिर वो दवाही लेने गया उसके बाद वापस ही नहीं आया यहां आया क्या अरे आप लोग कुछ बोल क्यों नहीं झाल गड़ा दो मुड़ा दो कि अजरे जब तुम वापस नहीं आए तो हमने सोचा कि कि मैं पैसे लेकर भाग गया जैदेव प्रसाद मास्टर जी के बेड़े ने सब कुछ सीखा है लेकिन चोरी करना नहीं सिखा हूं और नहीं मुझे किसी को दोखा दिना आता है अगर आता तो मैं आज इन हालात में नहीं होता है इस से पहले कि लोग मेरे घर को चला कर राक कर मुझे वहाँ जाना होगा क्योंके इंशुरेंस के पैसे उनको तभी मिलेंगे जब वहाँ मेरी लाश पहुंचेगी लेकिन मैं वहाँ खुद चल कर भी नहीं जा सकता किसी को कंदा देना होगा मेरे शरीर को यह मेरा दूसरा जनम था बेना कुछ सुने बेना कुछ कहे जिए जारा था अब वक्त आगे है कि इस जनम को भी खतम कर दो कि चला दो इनके और ये ये क्या खाता है ये खाता फिचिंग फाइनन्स कंपनी का खाता है अरे 35 लाग का तो हमारा इंवेस्टमेंट है तो 36 लाग का घाटा कैसे हो गया वो देखी हमने 35 लाग लोगों को करजे पे दिया उस 35 लाग को वसूल करने के लिए एक लाग रप्य और लग गया वो क्या है कि वसूली के चक्कर में कई बार मुझे हस्पिताल के चक्कर काटने पड़े वो सब मिला कर बता रहा है इनी मा ने मुझे लगता है इसके पहले के मंगल को पता चले मुझे सारे धंदे बंद करने होंगे कोई बात नहीं मंगल भाईया को हम बता देंगे और सिफ इस घाटे के बारे में इस साल के सभी घाटों के बारे में हम भी बता देंगे क्या और वो शर्मा जी से कितना वापस लेना आपको शर्मा कॉन शर्मा कैसा शर्मा कहा का शर्मा क्यों बहुत तुम किसी शर्मा को जानते हो हाँ हाँ नहीं जानता शर्मा को मैं नहीं जानता शर्मा को तु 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 मुझे कुछ नी चाहिए, पहले आप ये आल्तु-फाल्तु के धंदे बंद करो और कुछ बड़ा सोचो करूँगा आपको मालूम है, मंगल भाईया का हर बिजनेस फाइदे में क्यों चाता है क्योंकि वो अपने हर धंदे के शुरुवाद शूती के हातों करवाते हैं इसलिए मेरी बात मानूपिताजी और आप अपनी फाइनांस कंपनी की नई शुरुवाद शूती के हातों से ही करवाओ लेकिन कैसे? मेरी बात ध्यान से सुनो, आप अभी शूती को तेरा लाग नभ्य हजार दे दो, और वो अगले साल आपको सूत समेट सारे बापेस लोटा देगी. दे दो, दे दो, पैसा दे दो, वैसे भी हर सल आम बार पैसा देकर घाटा ही करते हैं ना, इस बार ये चांस इनको देते हैं, अगर घाटा होगा, तो घर में होगा ना. ए बांडिया, मुझे नहीं पता था, मैं इतना खुबसूरा लगता हूँ, क्या बोलती है तू? अबे चुप, हमने तुझे यहां तेरी खुबसूरती देखने के लिए नहीं बुला, इधरा, बैग नीचे रख, और जो बताया समझ गया, हाँ समझ गया, क्या समझा, बैग नीचे रखने का, एक मारों की तुझे, कोई मजाख नी चल रहा है, बहुत जिम्मेदारी का का कौंसा, बैग नीचे रखने का, अब चलो बताओ, सबसे पहले तुम क्या करोगे, सबसे पहले उस गाओं की बस पर चड़ूँगा, कंड़क्टर को सो की पत्ती दूँगा, बानवे रुपय का टिकेट खरी दूँगा, फिर, बाकी चुट्टा बापस लूँगा, ओ फो अरे फिर बस चुट्टा पर उतरूँगा, अब उतरते ही पूझ लूँगा, जावेद प्रसाद का घर का है, जावेद प्रसाद नहीं, जैवेद प्रसाद, बस ठीक ठीक, बाकी काम तो मैं यूँ चुट्कुम कर डालूँगा, वो कैसे, मैंने सब कुछ एक पर्चिम लि ये मरा हुआ जीतू दिखता कैसा है, क्यों, तुम्हें क्या है ना, अगर वो रास्ते में कहीं मिल जाए, तो बैक महीं पकड़ा दूँगा, इतनी दूर जाने क्या जुरूवत है, अरे तुम जाते हो या नहीं, ठीक है, जाता हूँ, और ये बैक भी इतनी भुलककड़े जाहां रखता हूँ, भही बैठ जाती, चल जीते, और सुनो, पालतू कुत्ते की तरह, सिफ ये बैक देकर मत लौटाना, जीतू के बार में जितनी जानकारी मिले, सब हासिल करके लाना, टफोर सालो, अरे बाद निकलो, बाद निकलो, बाद निकलो, तुम्हें पैसा दो, मरे हुए जीत का घर यही है क्या, यही है, क्या बात है, आप लोगों में मरे हुए जीत का बाद को उन है, क्यों, क्या बात है, तो आप है जैवेद प्रसाद, जी, आपको क्या चाहिए, मुझे All and Soul कंपनी के मालिक ने भेजा है, यानि कि मरे हुए जीत के पार्टन ने, प और भी सब लोग मिलकर हमें चला दीजिए, उस तरह से आप लोगों का करशा चुकता हो जाएका तो ठीक है, लेकि सच्छा ही है, कि मेरे पास एक भी पुटी-पुटी-कौडी नहीं आप लोगों को देने के लिए, और इतनी हिम्मत भी नहीं कि आत्मत्या कर सकूँ, आपे नीचे उतर, नीचे उतर, सुबह सुबह बैग उठाके चला आया पैसे मांगने के लिए, और इतना छोटा बैग क्यू लाया, बला क्रक क्यू ने लाया, चल वे, तुमारे तरह हम भी पैसे लेने के लिए ख़़ए हम कोई लल्लू नहीं है, अरे नहीं मैं पैसे ले अब तक क्या मैं चाइनीज बोल ला था, क्या है मास्टर जी, कंपनी का दिवाला निकल गया, फिर भी मुनाफे में चल रही है, तो उस मुनाफे में मरे हुए जीत का जो हिस्सा है न, वो इस बैग में है, कितना है, कितना है, ये मुझे नहीं मालू, मुझे तो बैग आपको ये सब करने की क्या जोर होती, इसने का भेजतो, तो मैंने भेज दिया, मुझे जब भी दुख होता था, मैं भगवान को याद करता था, मननते मांगता था, लेकिन उसने मेरी कभी नहीं सुनी, फिर मुझे लगने लगा कि वो है ये नहीं, लेकिन आज मैने देख लिया, एक बार हाथ चोड़कर नमन करने की इजहासे दीजे, नमस्ते, मोहन, मोहन राओ जी का घर यही है ना, हाँ क्यों, मैं सोच रहा था कि एक बार उनको देख के चला जाओ, मैं हूँ मोहन रहा हूँ, देख लिया, चले जाओ, जी धन्यवाद, क्या है मैं लंगोटिया जीटू का मरा हुआ यार हूँ, मैं मतलब मरे हुए जीटू का लंगोटिया यार हूँ, क्या, था, थी, हैंहें, हुँ, हुँ. और क्या हूं? बेवकुफ तुम्हारा पेज दिला है क्या? क्या क्या है? लोग कहते हैं ये उस लड़की का घर है पूजा जिसकी साधी मरे हुए जीतू से होने वाली थी चप! खबरदार जो उसका नाम इस घर में लिया तो हाँ, ठीक है चलो नाम नहीं लेते हैं क्या मैं उससे मिल सकता हूं? वह यहां नहीं रहती उसे मिलना है तो जाओ उसके पती के घर पती के घर? हाँ, पती! पती, पती, काई का पती, रक्तू और कुछ, हाँ? अब उसके बारे में एक भी लब्द निकालाना तो चले जाओ यहां से जानबची तो लाग हो पाए, लोड़ के गुद्दुगर को है क्या पोछा तुमने? यह कौन है? तुम जीतू के क्या लगते हो? क्या? तो तुम्हें पता नहीं है कौन है? मैं तुम्हें अभी समझाता हूँ अरे भी साले, साले करता है साले, जरासिन, रावण के खांदान, साले मचली काच, सुवर की तुम चलिया का मूद, साले धोकेवाज अच्छी दोस्तीन भाई तुने इतना बड़ा दोखा दे तुने मुझे साले, मैंने तेरी जान पचाई तो कम से कम एक लफ मुझे तो बोल सकता था मैं तेरी गुं की हिमिलना चाताओ, अगर मैं तेरी जाल पचा सकता हूँए तो मैं तेरी बंड बो बरी भी खोल सकता हूँ, बोल साने बोल मुझे माफ करना, टोस्त अचा मुरी बाट, सुप्लतू dobr importantes या या तॉर्ष्वाज जा हो ये सब क्या चल आ पता लगा लिया ? सब कुछ पता लगा लिया ,Wennay अपने दिमाग इस्तेमाल कर गया, सब अपने दिमाग के साथ थी करना। अपने दिमाग के साथ फोड़ा साबन भी, सब आख सता के खोड़ है हम् फिर क्या ,पती ,पती ?पती ,पती ,बोल थूखा उसने एक बात तु साफ है, कि ससुर दामाद के सम्मन्द अच्छे नहीं है अंकिल हैं ही गरम मिज़ाज के चलो ये तो अच्छा हुआ कि पुझा ने शादी कर ली मैं भी हमेशा ये ही प्रात्ना करता था वो जहां भी रहे, खुश रहे, मेरे लिए तो इतना ही काफी तुमने उसके पती की तस्वीर देखी, तस्वीर, ये जो तस्वीर देखी, उसका दर्द अभी तक गया नहीं है, ये तू चुप रहे गूंगे, तेरी दोस्ती बहुत महिंगी पढ़ रही है, मुझे हलो, ये पूछ रहे, अब तो तुम्हारी सारी मुश्किले हल हो गए है, तो अपने गाउं जाके सबसे मिल क्यों नहीं लेते नहीं, पूछा हमेशा इसी इंतजार में रही, कि मैं कब उससे शादी करूंगा, मैंने उसके साथ बहुत नाइनसाफी किया, अब और नहीं करना चाता, मैं मर गया हूँ यही सोचकर आज उसने शादी किया, अगर मैं वापस गाउं गया, और उसने मुझे जिन्दा देख कभी नहीं, तो तुमने यहीं रहने की ठान लिया गया, हाँ, सुचना हो बस थोड़ी भूट गुचराती सी के, आप लोगों के साथ यहीं रह जाओ, अच्छा, तो इतनी हिम्मत है तुम मैं, हाँ, तो मैं इसकी शादी तुमसे करा दूं, हाँ, है, हैं, साच कहरी, यह तो तुम्हे बहुत पसंद करती है, तुम्हें पसंद आया नहीं, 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 अरे, पसंद आया नहीं, बोलो, नहीं, नहीं, मतलब पसंद नहीं, हाँ, नहीं, ऐसा नहीं है, पसंद नहीं है, पसंद है, अच्छा, तो यह है कि मन की बात है नहीं नहीं वैसे नहीं वो तो आप लोग मजा कर रहे थे तो मैं भी मजा की कर रहा था मैं इतनी आजानी से बजने वाला थोड़ी हूँ मेरे बेटे ने जो भी कर्जा लिया था वो सब चुकता कर दिया वो सारे वादे उसने पूरे कर दिये जो उसने किये थे बस एक वादा रह गया जो उसने तुम से किया था अब यहां रहकर तुम क्या करोगी तुम्हारे सामने पूरी जिंदगी पड़ी है सवाल सिर्फ एक मंगल से उत्रका ही तो है जो उसने मेरे कले में नहीं बांदा वरना मैं तो उसी की थे बच्पन से जो हुआ सो हुआ भूल जाओ सब कुछ ऐसा नहीं है कि मैंने कोशिश नहीं की पर हो नहीं पा रहा है इस शरीर से मेरी जान जा सकती है लेकिन जीत की यादे नहीं लेकिन तुम्हें अपनी जिन्दे की जीने का अधिकार है कम से कम मुझे इतना अधिकार तो दीजी कि मैं जीत की विद्वा बन कर जी सकूँ यही मेरा सुक है कि मैं जीत की विद्वा हूँ में आमाजा हो रारियो आया रे आया रे ये दिल तुम्पे आया रे ओसनम ओसनम बहुत अच्छा लिखा है किसके बारे में लिखा है मेरे बारे में चलो अच्छा है कम से कम मैं आपके कविता लिखने के तो काम आया वैसे ये शौख आपको अच्छानक कहां से जागा है हिरन नहीं अरे मुझे बंदर बुला रही थे आप नहीं क्या है अगर मैं तुम्हें कुछ दिखाऊं तो तुम मुझे बताऊगी क्या है क्या दिखाने अब एक उंगी ना इतनी मार खाने के बाद भी तो सुधरा नहीं अगली बार ऐसी हरकत की ना तो ऐसा पिटेगा कि याद रखना अरे बाद श्राव लाई लाई लो दो झाल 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 तो तो तुम्हें कुछ पता नहीं पता है शूती के दिल में उसके लिए लेकिन शूती ने कुछ गलत जानता हो मैं अपनी बच्ची को क्या लगता वो गुंडिया भाव का वो बादीजा कितने सालों से है वो तुम्हारे साल तीस साल से मेरे साथ ही है मतलब उसकी उमर क्या होगी यही 25 शबिर उससे ज्यादा नहीं हिसाब कुछ, साही नहीं बैठ रहा है गुंडिया नहीं मैं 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 गब्रा करा हूँ जब भी गब्रा जाता हो तो हिसाब उपर नीचे हो जाता है लेकिन उसकी उमर को लेकर हम क्यों बहाश कर रहें आपको कितनी चाहिए उतनी रख लेते चलेगा आना, अब फिगर बोलो नहीं चलेगा, मैं उसके बारे में सब कुछ जानना चाहता हूँ उसके माबाब, उसका परिवार नहीं, उसके बारे में मुझे मत भुझो मैं तो बयानी नहीं कर सकता हूँ उसके माबाब, जो भी कुछ है, सिर्प मैं हूँ कोई गरबड की है उसने गुंडे तो मेरी भेहन को अच्छी तरह जानते हो कई रिष्टे आते हैं उसके लेकिन सब उसके दौलत के पीछे पड़े हैं तौलत मिलते ही बोज बन जाएगी हो मैं चाहता हूं से उसी की तरह एक लड़का मिले ताकि दोनों एक दूसरे पर कर सकते हो बात तो सही लेकिन अभी ऐसा लगा चाहां मिलेगा और मै तो आपके सीवा और किसी गुजराती को जानता भी नहीं के अपकी नजर में कोई अ लड़का है है लेकिन को जाती नहीं तुमाहरा व प्तीच्ज दोगे मुझे एसे ही मैं हिंदी, माराथी गुच्राथी बंगाली भेदवा में नहीं मान्ता मतलब मतलब शादी सोच लो फिर बताना मुझसे पुछे मिना मेरी शादी तेकने वाले वह कौन होते है यार तेरा चाचा अरे चाचा होगा तेरा यार मेरी शादीया मुझसे पूछाते चाहिए औरे पूछेगा तो तुझे सुनाई ने देगा और सुनेगा तो तुछ बोल भी तो ने सकता हो सकता ये रिष्टा हमारे लाइक नहीं है पता नहीं कहां से आया वो इतना इंतजार करने के बाद अपनी प्यारी सी बेहन के लिए तुम्हें यहीं लड़का मिला उसको समझने वाला उसको चाहने वाला चाहिए था उसके आगे मैंने कुछ नहीं सोचा है प्यार ही सब कुछ नहीं होता जीना भी तो है वो तो बोल नहीं सकती और उससे शादी करने वाला ना बोल सकता है ना सुन सकता है तो फिर जीएंगे कैसे सुमान है ना मेरे पास तो बोलेंगे उनके लिए कान है ना मेरे पास सुनेंगे उनके लिए बागल हो गया तू अभी तक इस घर में कोई भी गल्ती करता था तो तुम सदा देते थे और सब स्विकार करते थे मैं भी और आज तू गल्ती करने जा रहा है भुखतेगा तू मेरी बात याद रखना बहुत भुखतेगा तू भुख दूँगा लेकिन बिना किसी शिकायत के ये सारी थंद आलात आपकी है काका आप ही को सौब दूँगा खाली आज चला जाओंगा लेकिन बस इतना चाहता हूं कि मेरी भेहन की शादी इसी मंदब में हो क्या क्या कहा क्या कहा तुमने अपनी मेहन से खड़ी की हुई ये इमारत ये संपत्ती छोड़ कर चले जाओगे ऐसे ही ये ये सब जायदाद मेरे किस काम की मेरे लिए तुझ से बढ़कर और कुछ है क्या मैं सिर्फ इतना चाहता हूं कि हमारे साथ दोखा नहो मेरी बेटी के साथ दोखा नहो नहीं काका मुझे पूरा वरोसा कि वो हमें दोखा नहीं देगा भाया मैं तो आपको भाया कहने के लाइक भी नहीं भाया मैं आज तक ना कुछ कह रहा था ना सुन रहा था लेकिन ये मेरी मजबूरी थे भाया मजबूरी मजबूरी में आप मी ऐसी कंदी हरकत करता है दोखा देता है जूट बोलता है चोरी करता है हमसे खिलवाड करने का अजाम चांदते हो मरो सारा रेट बारा रुक जाओ चोर दो से रुकाओ अब पता चली तुम्हें इसकी अस्रियत अब भी अपनी बहन की शादी इसके साथ कराना चाहते हो तो जाओ करा लो जब मेरी बहन ने काओ तुझे चाहती है तब मैं तरस गया था तेरी मूझसे भाहिया लख सुनने के लिए लेकिन आज मैं यही लख दो कि बास के मूझसे सुन रहा हूँ क्यों किया तुने ऐसा क्यों मुझे माफ कर दू बही आफ कर दू मेरे साथ जो धोका तुने किया हूं मैं माफ कर सकता हूं लेकिन मेरी बहन के साथ जो धोका तुने किया हूं मैं कभी माफ ने कर सकता हूं आज के बाद तो कभी कुछ नहीं बोलेगा अठिया! कभी कुछ नहीं बोलेगा तो बस मैं सब कुछ से सकता हूज नेद। तो bending बाहले में सब कुछ पता है कुछ भी नी चुपाया मैंने उससे बलकि मेरे बारे में वो जटना जानती है इस दुनिया में और कोई नहीं जाता अगर तेरी बात सच है और वो भी मुझे तेरी तरह दोका दे रही है तो आज के बाद मेरी कोई बेहन नहीं रहेगी नहीं भाया आप उसे कुछ नहीं करेंगे इसमें उसकी कोई गलती नहीं है भाया आज आपको पुरी सच्चा ही सुनने पड़ेगी शोती बैना ये ये क्या कर रही है तो तू इसमें तुम्हारी कलती कोई नहीं है पेता हमारे दर पे आने वाले हर आदमी के आमासू पहुचते है तुम्ही तो वही कर रहे थी ना देखो एकदम जो चाहो कि वैसे ही होगा मेरे लिए तुम्हारे से बढ़कर खुशी इस दिने में और कुछ नहीं है पीटा पीटा नहीं नहीं रोते पेटी जीत ने हमें सब कुछ बता दिया है कि तुम्हारे को छोड़कर कभी नहीं जाओके तुम्हारे को छोड़कर कभी नहीं जाओके हिंदगी भार उसका साथ दोगे अगर तुम्हे रादे के पक्क्य हो तो है यह वादा करना हू मैं मर्ते दम तक इस घर को छोड़कर कहीं नहीं जाओंगो यह मेरा फाद है सलाम कर सलाम अमे वो पुरा ना गुंडिया बावु नहीं हूँ यह तरह सेड है ना उसका मैं संदी होने बाला हूँ क्या संदी सलाम सेड और अवे बोल के गुंडिया सेड अंदर आये आईसाइब तरहां सलाम उप्ष्ड का मचछ मेरे माली माली मैं ओ राकादर अंदर मच्छा गंदर मच्छा अंदर मच्छा वापस ज़ए वापस ज़नषन तुन्डिया सेट ने एक बार कदम आगे बढ़ा लिया पिछे नहीं एरता और एक बार कदम आगे बढ़ाया तो हात पचल के बापत जाओगे अंदर मत जाओ अपड़े दो मैं अपने बेटे और संजी से मिलने जा रहा हूं भोगाट नहीं बतीजा बतीजा था अब मैंने गोद लेले लिया रहे किसे ता को अबच था था ता ना उसका मैं अपने आप से गोद ले लिया तो बाप बनगा एब भगबान मालीक अंदर मत चाओ आओ तू कॉन होता है मुझे रोकने waala चला हमस कॉन बोला कॉनं बोला कॉन दूकॉन मिन तू क्या बोला हूं कही भोल यह तो बोलता है कुछ नहीं बोला तो तू क्यों बोला कि वो बोला मैंने नहीं बोला कि वो बोला तो तूने क्या बोला मैंने बोला कि वो बोला लेकिन मैंने जब उससे पुछा कि वो बोला तो तू बोलता कि वो नहीं बोला हाँ वो नहीं बोला और तूने मुझे बोला कि है आओ ओफ गुंडिया तुम्हारा ही इंतजार था यह को क्या लेक्रा सावा मेंठी-पाक नहीं लाएं नहीं, वो नहीं लाया हूं में कोई बात नहीं वो हम तुम्हें देंगे जरूर, अपने आतों से खिलाना बतीजे से मिलोगे हाँ, बुलो, बुलो कनया, तेरे प्यारे चाचुवाए हैं चाचाजान कनया तुम इसके क्या लगते हो हो चाचा, लेकिन अइसा दिसम्झेगा उसकी भाष्णा में सबजाना परे, यह देखी ए ए चाचा चाचा समझा समझगे, आप मुझे चाचा कह रहे है हाँ मने कौश, सुन आ जी, कैसे है आप चाचाची करगोगा देजह की जी फिर से पहली बार नहीं है मैं पहले सब को सच पता है कि मैं गुंगा बैरा नहीं हूं और मैंने उने यह बता दिया कि आप मुझे समंदर से लाए तैं अब तुम्हें और कुछ कहना है किसकी हटी तूटने का बाज थी अभी तूटी नहीं तूटने वाली है यह सब खा के खत्म कर फिर मंगल फैसला करेगा कि तेरे साथ क्या करना है मुझे कुछ मत करना मैं कसम से तो मुझे नहीं बता था कि यह बोलने वाला गूंगा है सच किस विश्टे से यह तुमारा बतीजा लगता है आप तो जानते कि मैं भारती हूं और सभी भारत वासी मेरे भाई बेन है तो इन में से यह भी मेरे एकाद भाई का बेटा तो हुआ ना मेरा बतीजा आमरे भारत में तो ऐसा होता है पता नहीं आपके गुजरात में कैसा होता है महीं नहीं जानता है एम चो ब्यों तुम ऐसे यहां लाएओ इसलिए तुमारी उदारी माफ तो ब्याचका क्या वो भी माफ वो भी माफ देखो मैंने जो भी कुछ किया वो मजबूरी में किया है लेकिन तुमारा भाविशय तो अच्छा हो गया मैं नकली हूँ लेकिन अपने इस चाचा को भूलना नहीं आज मैं चुबी कुछ हूँ आपके और बांडिये के वज़े से हूँ नहीं भूलूँगा मरते दम तक नहीं भूलूँगा ये जीत के घर दे आओ इसमें इतने पैसे कि उसके घरवाले जिन्देगी वर सुक और शांती से जी सके मैं चाहता हूँ कि उसे आशिरवात थे बस प्यार से याद करें तुम्हारे घरवालों से कुछ कहना है मेरे घरवालों को कुछ बताने की ज़रवत नहीं आप तो सब कुछ चानते हैं मैं नहीं चाहता कि कल को कोई यहाँ पर आकर ये दावा करें कि मैं उनका वारिस हूँ ठीक है चला नहीं हमें ये पैसा नहीं चाहिए अब ऐसा सोच लीजे जीतने आपके लिए भेजा है और हमने जो दंदे में कमाया उसमें जीत का भी तो हिस्सा है ना तो भी बताव बेटी क्या करना चाहिए आपने बिल्कुल ठीक कहा हमें इन पैसों की जरूरत नहीं है क्या करेंगे हम इनका यह कौन है यह वो यह वो जीत की जीत की क्या जीत की विदवाय पुजा आपको कैसे बता जीत ने बताया था क्या बताया उसने मेरी बारे में कि वो मुझे पसंद करता है तुम अंदर जाओ बेटी आप जीत को करीब से जानते थे करीब से नहीं दिल से काश मैं उसके दिल को जान पाता तो आज इन आपत कभी नहीं आती सब तक दीर का खेल है अब तो हम भी यहीं तसली दे सकते हैं अपने आपको यह पैसा आप रख लीजिए और इस लड़की की शादी करवा दीजिए और मैं आपसे भी कहता हूं मास्टाची कि आपके दिल में गर जीत के लिए थोड़ा सा भी प्यार है ना तो बाकी की जिन्दगी आप खुशी से बिताइए हाँ हाँ वो मर गया तो क्या हुआ आज देखिये अच्छी पोजिशन पे तो पहुँच गया ना कम से कम इस बात की तो खुशी होनी चाहिए आपको कितनी बार का लेकिन किसी ने मेरी बात का यकीन नहीं किया चाहिए वो कितना भी दूर हो मैं उसके दिल की आवास सुन सकती हूँ पिछले कई दिनों से मुझे यह मैसूस हो रहा था मेरा पीठा मरा नहीं है वो जिन्दा है बैठो कुम मर कुम अंदर रहे पिताजी नहीं मैं नहीं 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 को बोल कर आना है आजाओ फिर हमें तोरंट जाना है चलो मुझे कुछ दिन दीजे पताजी मैं जरूर रहाँ का नहीं तुझे इसी वक्त मेरे साथ चलना होका पेटे ऐसे पल में मुझे यहां से खाली हाथ मत जाने थे मेरे लिए ना सही अपनी मा के हासों के लिए ना सही जिस दिन तू समुंदर में कुदा था उस दिन से एक जिवा बनकर जी रही है पूजा पिता जी तुझे उसके बारे में सोचना पड़ेगा उसके आंस्वों के बारे में जिन हाथों को तुने पकड़ कर चलना सीखा था उन्हीं हाथों को जोड़ कर मांग रहा हूं आज तुझे मेरे साथ चलना ही होका पेटा इंकार मत करना मेरे बड़े अच्छे दोस्ति दिली जे हैं अच्छा सुनो बेटा मंगनी के रसम शुरू होने वाली है सब लोग इंतजार करें चलो आओ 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 वर्मा जी मैं लेकर आता हूं से अब वो इस गर का सदस्य है आपका बेटा नहीं है मेरा बेटा कैसे नहीं है नहीं है और आओ नहीं है किस अधर नहीं कि कि मेरी बात सुनी मजे कले करी ए ो वह देखता होंगा मैं पिर जाईे एंदर हमांगे अपना हग पताय अंदर क्याओं आप्की आँकों के सामने आपके बेटे की मौत होगि देखना है आपको तो जाके देखिये जाए ना जाए ये क्या आप जिम्मेदार नहीं है उसकी इस आलत के लिए कम से कम अब तो उसे चैन से जीने दीजिए आप जाहिए यहां से जब आपने एक बार मान लिया है कि उमर चुका है तो फिर से उसे जिन्दा करके आप अब क्यूं मारना चाहते हैं उन्होंने जो का था वो सच है मरे हुए कभी लॉट कर वापस नहीं आते और जो ऐसा सोचते हैं वो सारा सर बेवकूफ है और जानती हो उन्हें सबसे बड़ा बेवकूफ कौन है तुम उसने तुमसे शादी नहीं की तो तुम कैसे अपने आपको उसकी विद्वा कर सकती हो अभी निकल जाओ इस घर से आप मैं तुमें इस घर में एक पल भी नहीं रख सकता चलो निकलो यह क्या अनाचनात बख रहे हैं आप इस घर में रहने का तुमें कोई अधिकार निकल जाओ तो तुने उसे देखा तुने उसे भुला लेकिन तेरे बेटे ने घर पे आने से इंकार कर दिया यहीं ना अब तुम्हें पता चला कि वो तुम्हारा मूँ बोला पती तुम्हें कितना सारा प्यार करता है अगर वो तुम्हें चाहता ही नहीं है तो तुम इस घर में क्यों पड़ी हो क्यों पड़ी हो तुम इस घर में हम दोस्त हैं बच्पन से जब मेरे घर लक्षमी पैदा हुई तब नजाने कौन सी मनूस गड़ी में मेरे मुझ से निकल गया कि मेरी बेटी इस गर क्यों उसकी इतनी बड़ी ससा मिली मुझे अब तुम्हें मैं जिसकिसी के भी कदमों में फेकूंगा उसी से ही मंगल सुत्र बनवाना होगा वरना वरना इसे मैं तुम्हारी आखों के सामने सिंदा जला दूँगा और वो भी देखना होगा तुम्हें मैं घर जा रहा हूँ पूझे से मिल ले एक बार माफी मांग कर उसकी मंजूरी तो लेनी चाहिए इतना तो मुझे करना ही चाहिए आउंगा जरूर रहूंगा बस मेरे लिए प्रातना करना कि मुझे उसका सामना करने की हिम्मत मेले तू लोट आया मेरा बेठा लोट आया मुझे बाफ कर लिजी पिताज कुछ मत कहो बेटा अगर मैं आज भी तुम्हें नहीं समझ सका तुम्हारा बाप कहलाने के लाहिक नहीं चलो भी गर चलो घर में दो लोग तुम्हारा बेशाबरी से इंतिजार कर रहे हैं और सिर्फ तुम्हारा नाम लेकर जी रहे हैं चला बेटा तुम्हारी तपस्या यह से वापस लेकर आई है अब तो रोना बंद करो अब से जीत तुम्हारा है सिर्फ तुम्हारा है ना बेटा बेटा अब एक पल भी इसे इस हाल में मत रखना यह ले सिंदूर और भर देश की मां कर मेरी शादी मजबूर था करजा चुकाने के लिए आप लोगों की सुक्षान्ती के लिए मैंने अपने आपको वहां बेच दिया अब मैं आपका नहीं उनका हो चुकों देखो बेटा यह कोई मामूरी लड़की नहीं हैं जो सिर्फ इंतजार कर रही है तुम्हारे लिए जिंदगी के सारे सुख त्याक करके एक विद्वा बनकर तपस्या कर रही है तुम्हारी विद्वा अगर इसके आशूव की एक भी बूंद इस आंगन में गिरी ना तो भगवान भी तुम्हें माफ नहीं करेगा अपन वो लोग मानेंगे नहीं पूजा मुश्किल है तो छोड़ दू मैं तो बस यूही इसे ही पूजा जीत जीत तुम जोच रहे मांग लो मैं अपना सब कुछ बेजबाच कर गली-गली भीक मांग कर तुम्हें हर मांग पूरे करूंगा लेकिन मेरी बेटी को मां ठोक रहा हूँ मेरी बेटी को मां ठोक रहा हूँ तुम्हें बिना बतायों कई नहीं जाएगा कि देखो तुम तो मर चुके और तुम्हारा परिवार भी बरबाद हो चुका था यह गुजराति लोगोंने तुम्हें जीवनदान दिया तुम्हें नहीं ζिंदगी दिये इन लोगोंने अगर तुम्ही इस बात को भी भूल गए ना तो बगवान तुम्हें कभी माफ नी करेंगे और तुम्हें नहीं गए तो लोग इहां जाएंगे फिर तुम्हें सोच लो क्या होगा अरे सोचने की ज़रूरत क्या है देखो बेटे पुजा तुम्हारा बिता हुआ कल ऑफ लड मैं अपने घर तक बस एक वादा तो तुम तोड़ चुके अपनों के पास चाकर अपके दूसरा वादा भी तोड़ दोगे शुति और इस घर को ना छोड़ने का एक बार तो इस मंदप में उसके आशु किर चुके है अगर तुमारा उसके साथ ऐसा दोखा हुआ तो वो मेरी वज़ा से उसे कभी दुख नहीं पहुचेगा मेरी तरफ से तुम्हारे लिए चोटा सा तोफा अंगूठी है लेकिन तुम्हारी उंगली में बैठेगी नहीं बहुत छोटी है लेकिन जब तुम्हारा बच्चा होगा ना तो उसकी उंगली में बराबर बैठेगी ज्यादा से ज्यादा मैं इतना ही कर सकता हूं तुम त आपना मंदा प्लेकर चलों कापी और निकल यांसे चलिए नमस्तर है जीत हमारों ज्यपूर के पार्टनर मिस्टर गुपसा संबग्राइशन थे राफ देली को है एंडस्टीने इस्ट अना जी आइए आइए अचीत ये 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 मेरे पिता जी ये इसकी माँ है और ये इसकी मंगेतर हैं इसी के लिए हम लोगे हाँ है हमारा बेटा हमें वापस दे दीजिए वापस हाँ वापस देना ही होगा चाहे कुछ भी हो जाए हम जीत को यहां से ले करी जाएंगे तो इसको यहां से ले जाएगा? हानु, ले जाओंगा.. कोई हिया क्या? क्या भुल ला तु? मै ?? की शादी तो टूरा कर तू उसे ले जाएगा? हाँ! यह शादी हर्गिस नहीं होगी अदर तुम्हारी बаєन की शादी के लिए तुम्हें कोई लटका नहीं मिल रहा है तो जा के फेक तू उसे दर्या में यह मेरे मैं उसे जाने नहीं दूगा मैं उसे जाने नहीं दूगा जाए कोच भी हो जाए मैं उसे तुमसे अलग होने नहीं दूगा बेटी हमें माफ कर दो हमारा बेटा हमको लोटा दो अब तक मैं उसकी विद्वा बनकर जी रही थी अब क्या बनकर जी हूँ बोलो तुम ही बोलो वह बोल नहीं सकती पेजुबाने जीट के लिए तुम ही जन्मी हो सिर्फ तूम मैं नहीं तुम दूनो की बीच में का बीनें यांगी का बीने भाया किसे के आंसो देखकर हमारे घर में खुश्यानी बनाता है लेकिन किसे के आंसो पहुचने के लिए हम जान की गुर्बानी देने से भी पीछे नहीं याड़ते उसके दो को में बीच आमारे कोना आज जो से पिमा का मिला अपुली अपने दिल का दर्ग बोल करों भी नहीं सकते पिचारी उसे छोड़कर कहां जा रहे हो तो इस परिवार का श्राप लेके कुछ हासल नहीं करना है हमें मैं आपको श्राप नहीं दोंगी हम इसे कोई भी नहीं अब और दुक नहीं दोंगी मैं आपको अब से विद्वा का रंग भी नहीं योड़ूंगी मैं अगर तुम उस बेजुमा को एक संदगी दोगे तो मेरे दिल में तुम्हारे लिए और इस सब और मान बढ़ जाएगा यह मैं सच्छे दिल से कह रही हूँ कि हुआ है है साथी हो गए साथी हो गए मुझा मेरा मंडप मिल गया यह ए है अभे ठीज्कों है